गुड मॉर्निंग एवरीवन। दोस्तों आज है मई 21, 2024 और हम लोग करेंगे the Hindu Newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और आज हम लोग कौन कौन से टॉपिक करने वाले हैं एक बार देख लेते हैं ब्रीफली। एक बहुत बढ़िया टॉपिक है जो कि बिजनेस लाइन से कल आया हुआ था, गैस बेस्ड इकोनॉमी के बारे में। बेसिकली अभी हमारी इकोनॉमी जो है वो कोल बेस्ड है। अपनी एनर्जी नीड्स के लिए हम लोग ज़्यादातर कोल के ऊपर ही डिपेंड करते हैं ऑफ कोर्स, लेकिन धीरे धीरे जिस तरह से पेरिस क्लाइमेट कन्वेंशन की हम लोग बात करते हैं या जैसे जैसे पूरी दुनिया अ, वो कोल से थोड़ा दूर जा रही है एज एनर्जी सोर्स, उस कॉन्टेक्स्ट में हम लोग बात कर सकते हैं कि क्या इंडिया की इकॉनमी को हम लोग गैस बेस्ड बना सकते हैं क्या। यहाँ पे हम लोग नेचुरल गैस की बात कर रहे हैं। उस कॉन्टेक्स्ट में बहुत बढ़िया आर्टिकल है, मेंस के पर्सपेक्टिव से बहुत हेल्प आपको मिलेगा एग्जाम में इकोनॉमी वाले सेक्शन से। उसके अलावा एक प्रीलिम्स के लिए छोटा सा टॉपिक है, सरिस्का टाइगर रिजर्व के बारे में बात करेंगे, सीआईएसएफ के बारे में बात करेंगे क्योंकि रिसेंटली इंडिया की जो नई पार्लियामेंट बनी है अ, उसकी अ, जो सिक्योरिटी है वो चेंज कर दी गई है बेसिकली, उस कॉन्टेक्स्ट में ये आर्टिकल है। अ, ज़्यादातर तो ये प्रीलिम्स ओरिएंटेड रहेगा, लेकिन जीएस पेपर थ्री में इंटरनल सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से भी थोड़ा इसको हम लोग ऐड कर सकते हैं। एक और छोटा सा टॉपिक है चाइना वाले, अ, चाइना और इंडिया को कंपैरिजन किया गया है कि जी भैया इंडिया और चाइना में से कौन सा ज़्यादा कंजम्पशन करता है, क्यों करता है, क्या करता है, थोड़ा सा तो मैंने उसको यहाँ पे ऐड नहीं किया है क्योंकि हल्का हल्का सा ऊपर से देखेंगे एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए। हालाँकि चाइना की इकॉनमी इंडिया की इकॉनमी से बहुत ज़्यादा है, लेकिन कुछ पैटर्न्स जो हैं वो पिछले कुछ सालों में चेंज होते हुए नजर आ रहे हैं, उस कॉन्टेक्स्ट में बात कर सकते हैं। उसके अलावा रेडिकल डेमोक्रेसी को लेकर टैक्स सेक्शन आया था, बहुत बढ़िया था। तो आज का ये जो टैक्स सेक्शन है वो एक्चुअली एडिटोरियल से बहुत अच्छा लगा मुझे। तो रेडिकल डेमोक्रेसी के बारे में बात करेंगे, अच्छा आर्टिकल है, जबरदस्त आर्टिकल है। जीएस पेपर टू, वन, थ्री, फोर जहां मर्जी आप इसको ऐड कर सकते हैं। इंटरव्यू एसे के लिए बहुत काम आएगा आपको, और जिसमें हम लोग पूरी बात करने वाले हैं कि इंडिया के अंदर जो रेडिकल डेमोक्रेसी का आइडिया है कैसे आया, कैपिटलिज्म से थोड़ा उसको रिलेट करके देखेंगे। आज के समय में जो पॉलिटिकल सिनेरियो है, जो, जो कि रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी हमारे पास है, उस कॉन्टेक्स्ट में हम लोग इस आइडिया को कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। अच्छा आर्टिकल है, मजा आएगा आपको इसको पढ़ने में। तो बढ़ते हैं सीधा पहले टॉपिक पे, लेकिन आपको मैं बताता चलूँ कि सैटरडे को हमारी Current Affairs की क्लासेस होती हैं, अ, जिसमें हम लोग पूरे हफ्ते का Current Affairs प्रीलिम्स और मेंस, अ, दोनों ही पर्सपेक्टिव से डिटेल में कवर करते हैं। ये क्यूआर कोड दिया हुआ है, आप उन क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो। एस सी थाउजेंड कोड अगर आप अप्लाई करते हो तो आपको कुछ डिस्काउंट थाउजेंड रुपीज़ का मेरी तरफ से दे दिया जाएगा। Because ultimately आप ये मान के चले, अगर आप सीरियस यूपीएससी एस्पिरेंट हो और अगर आप दो साल का Current Affairs कवर नहीं कर रहे हो अच्छे से, तो फिर वो काफ़ी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि प्रीलिम्स और मेंस में Current Affairs की जिस तरह से इंपॉर्टेंस बढ़ी है ओवर पीरियड ऑफ टाइम, आप उसको डिनाई नहीं कर सकते, तो ये तो आपको करना ही पड़ेगा। एनीवेज आगे बढ़े।
तो पहले टॉपिक पे पहले बढ़ते हैं। PG PNGRB panel to come up with report on natural gas infra as part of the vision 2040। देखिए, हम लोगों ने 2070 का टारगेट रखा हुआ है, किस लिए? कि इंडिया को हम लोग नेट जीरो अचीव कर लेंगे। ठीक है, नेट जीरो का मतलब अगर आपको नहीं पता बता देता हूं। नेट जीरो का मतलब ये होता है कि कोई कंट्री जितना CO2 release करती है वो उतना ही CO2 absorb भी करती है। मतलब आप कुछ भी extra green house gas atmosphere के अंदर ऐड नहीं कर रहे हो, ये मतलब होता है नेट जीरो का। और हमारा टारगेट है 2070। तो 2070 तक ये टारगेट अचीव करने के लिए हमें आज ही कुछ काम करना पड़ेगा, हम लोग वेट तो नहीं कर सकते। तो आज हम लोग क्या-क्या कर रहे हैं, जैसे हम लोग इलेक्ट्रिकल व्हीकल के ऊपर फोकस कर रहे हैं, यस, हम लोग हाइड्रो के ऊपर फोकस कर रहे हैं, हम लोग न्यूक्लियर एनर्जी के ऊपर फोकस कर रहे हैं, बहुत सारे इनिशिएटिव्स हम लोग यहाँ पे ले रहे हैं, पीएलआई स्कीम्स वगैरह दुनिया भर की। उसी तरह से जो कोल बेस्ड एनर्जी डिमांड्स है इंडिया की, वो कम करनी है और क्लीन एनर्जी की तरफ जाना है, जैसे सोलर, विंड, ठीक है, उसकी तरफ जाना है। और आप इसके अंदर गैस भी ऐड कर सकते हो। देखिए, जो नेचुरल गैस होती है, नेचुरल गैस एक हाइड्रोकार्बन है, जैसे आपका कोल, पेट्रोलियम, ये सब भी तो हाइड्रोकार्बन ही होते हैं, फॉसिल फ्यूल होते हैं। इसी तरह से नेचुरल गैस भी एक फॉसिल फ्यूल होता है, लेकिन as compare to coal, as compare to petroleum, जिसमें से हम लोग डीजल पेट्रोल वगैरह सब निकालते हैं, उसके कंपैरिजन में नाइट्रोजन थोड़ा क्लीन होता है, और ये हाइड, ये जो नेचुरल गैस है वो थोड़ा क्लीन होता है। और इसी वजह से जो यूरोपियन कंट्री हैं वो भी नेचुरल गैस की तरफ शिफ्ट हो रही हैं। मतलब आप ये समझ लीजिए, कम भागते चोर की लंगोटी, मतलब आप ठीक है कोल यूज मत करिए, सोलर और विंड से आप पूरी डिमांड तो फुलफिल नहीं कर सकते, लेकिन कम से कम कोल से थोड़ा सा क्लीन वर्जन जो कि नेचुरल गैस है वो तो यूज कर ही सकते हैं। तो फिलहाल बेसिकली बात यह हुई है कि हमारा जो पीएनजीआरबी है, मतलब petroleum and the natural gas regulatory board है, उसने अभी एक प्रपोजल दिया है कि इंडिया को हम लोग 2040 तक कैसे गैस बेस्ड इकोनॉमी बना सकते हैं। फिलहाल इंडिया का स्टेटस क्या है? फिलहाल हमारा स्टेटस ये है that India is growing energy demand, obviously बात है। सो हमारा ये आइडिया है कि 2030 तक हमारी जो एनर्जी नीड्स हैं वो नेचुरल गैस से आए।
अभी हम लोग सिर्फ सिक्स परसेंट एनर्जी नीड्स को नेचुरल गैस से कवर कर रहे हैं। तो मतलब आप ये समझ लीजिए हमें कम से कम nine percent extra natural gas से अपनी एनर्जी को फुलफिल करना पड़ेगा इन नेक्स्ट सिक्स इयर्स। आपको देखने में थोड़ा ऐसा लग रहा होगा कि थोड़ा अजीब रहता है, बट नहीं, ये काफ़ी बड़ा टारगेट एक्चुअली, क्योंकि आपका जो पूरा एनर्जी बेस है, जो इकोनॉमी चल रही है, आप अचानक से कोल को रिप्लेस नहीं कर सकते हो। इसमें इसको बनाने में भी बहुत डेकेड लगे हैं, इसको रिप्लेस करने में बहुत समय लगता है। तो क- काफ़ी एम्बिशियस टारगेट है इंडिया जैसी कंट्री के लिए, जहाँ पे हम लोग नेचुरल गैस बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस भी नहीं करते हैं। ये भी एक बड़ी बात है, क्योंकि नेचुरल गैस भी हम लोग पेट्रोलियम की तरह ज़्यादातर इंपोर्ट ही करते हैं। फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा जो हमारी नेचुरल गैस की जो नीड्स है वो हम लोग इंपोर्ट से ही फुलफिल कर रहे हैं। तो एक तो ये तो अपने को करना ही है, साथ के साथ इंडिया के अंदर जो नेचुरल गैस के रिसोर्सेज हैं उनको भी थोड़ा सा हम लोगों को एक्सप्लोर करना है। जैसे आप कावेरी बेसिन, ठीक है, कृष्णा गोदावरी बेसिन, दामोदर वैली, थोड़ा सा अगर आप ऊपर की तरफ जाएंगे आसाम, अरुणाचल प्रदेश, सम पार्ट ऑफ उत्तर प्रदेश में जो गंगा बेसिन है, गुजरात में जो कैम्बे है, गल्फ ऑफ कैम्बे वगैरह, यहाँ पे नेचुरल गैस के कुछ रिसोर्सेज को आइडेंटिफाई किया गया है। हालांकि हम लोग कुछ को निकालते भी हैं, यहाँ से एक्सप्लोर कर ही रहे हैं, बट फिर भी फ्यूचर में अगर आपको सिक्स परसेंट से फिफ्टीन परसेंट में जाना है ट्वेंटी थर्टी तक, तो इंडिया के डोमेस्टिक रिसोर्सेज को और ज़्यादा यहाँ पे एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि जो आपकी नेचुरल गैस होती है वो भी एक हाइड्रोकार्बन होती है, वो भी एक फॉसिल फ्यूल होती है, बट फिर भी थोड़ा सा क्लीन होती है, क्योंकि सल्फर डाइऑक्साइड उसमें से ज़्यादा नहीं निकलती है, राइट। और नाइट्रोजन भी बहुत कम उसमें से निकलता है। और apart from that natural gas अगर हम लोग इंडिया में प्रोड्यूस करेंगे, उसके और भी बहुत सारे बेनिफिट हैं। फर्टिलाइजर प्रोडक्शन में नेचुरल गैस का बहुत ज़्यादा यूज होता है एज अ रॉ मटेरियल, तो लोकल फर्टिलाइजेशन का, फर्टिलाइजर्स का प्रोडक्शन बढ़ेगा, फर्टिलाइजेशन सस्ता होगा इंडिया में, किसानों का बेनिफिट होगा, बहुत बड़ी चीज़ है। पावर जनरेशन तो कर ही सकते हैं, ट्रांसपोर्ट एनर्जी फुलफिल कर सकते हैं। तो नेचुरल गैस अभी आने वाले समय में एक बहुत बढ़िया सॉल्यूशन नज़र आ रहा है, क्योंकि सोलर और विंड के जो ड्रॉबैक्स हैं अभी वो भी सामने आने लगे हैं। दिखने में लगता है सोलर और विंड जो है बहुत क्लीन है, लेकिन इसके भी साइड इफेक्ट होते हैं, ठीक है। बाद में बात करें किस तरह के साइड इफेक्ट होते हैं, और हम लोगों ने पास्ट में किया भी हुआ है, पर फिलहाल हम लोग नेचुरल गैस के ऊपर ही फोकस करते हैं। तो जैसे हजीरा बेसिन, मुंबई ऑफशोर वगैरह, यहाँ पे अच्छा खासा रिसोर्स इंडिया में मिल जाता है। पर फिर भी इंडिया में क्या क्या चैलेंजेस हम लोग फेस करते हैं कि natural gas based economy India में ट्रांजिशन करने में कौन कौन से इश्यूज हमें आ सकते हैं। एक तो सीधी सी बात है कि इंडिया में लोकल प्रोडक्शन कम है, तो भाई जब आपको इंपोर्ट करना ही है तो पेट्रोलियम कर लो, है ना। हाँ, अगर आपको नेचुरल गैस बेस्ड इकोनॉमी बनानी है तो डोमेस्टिक प्रोडक्शन के ऊपर फोकस करना पड़ेगा, और ये हमारे यहाँ पे एक सबसे बड़ा लिमिटेशन है, लोकल प्रोडक्शन बहुत कम है। उसके अलावा जो गैस पाइपलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर है, हालाँकि अगर आप इंडिया में मैप देखोगे ना गैस पाइपलाइन का, वो काफ़ी डेंस नजर आएगा, but if you compare to the developed countries, ये पाइपलाइन स्ट्रक्चर इंडिया में अभी बहुत वीक है, खासकर southern part of India, eastern part of India, यहाँ पे तो ना के बराबर है। और अभी फिलहाल इंडिया में क्योंकि कन्वेंशनल तरीके से ही हम लोग यूज़ करते हैं चीज़ें, तो नया डिमांड नहीं आ रहा है नेचुरल गैस के लिए जितना ज़्यादा होना चाहिए था। जैसे खासकर शिपिंग इंडस्ट्री वगैरह में तो इसकी डिमांड ना के बराबर है। तो जब मार्केट ही नहीं होगी नेचुरल गैस की तो प्रोडक्शन क्यों होगी, ये बहुत बड़ी बात है। उसके अलावा प्राइवेट सेक्टर को इस यहाँ पे काफ़ी कम इन्वॉल्वमेंट है, ज़्यादातर जो है गवर्नमेंट कंट्रोल्ड कंपनीज हैं, और जो प्राइस सेट किया जाता है नेचुरल गैस के लिए डोमेस्टिकली वो भी गवर्नमेंट कंट्रोल ही है। तो, तो ऐसे काम नहीं चलेगा, मार्केट डिटरमाइंड होना चाहिए जैसे वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर होता है। डिमांड और सप्लाई के हिसाब से जो है प्राइस सेट होता अगर होता है तो प्राइवेट कंपनीज आती हैं, नई नई टेक्नोलॉजी लेके आती हैं, बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर लेके आती हैं, डिस्ट्रीब्यूशन लेके आती हैं। वो एक कि हमारे यहाँ पे पॉलिसी मेकिंग के अंदर अभी ड्रॉबैक है जो कि फुलफिल हम लोग कर सकते हैं। तो सीधी सी बात है, पाइपलाइन को आप एक्सपेंड करिए, एक बढ़िया सोल्यूशन आपको नजर आता है, ठीक है। अकाउंटेबिलिटी आप जो है सेटअप करिए, क्योंकि क्या है ना, इंडिया में आ, बहुत सारी मिनिस्ट्रीज इन्वॉल्व रहती हैं इन सब प्रोसेस के अंदर, जिसकी वजह से कॉम्प्लेक्सिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। वो एक हमारे यहाँ तो डेडिकेटेड एक मिनिस्ट्री हम लोग अलॉट कर सकते हैं इस पूरे सिस्टम के लिए। उसके अलावा प्राइसिंग जो है वो डिमांड बेस्ड होनी चाहिए, रैशनलाइजेशन होना चाहिए प्राइसेस वगैरह का, और ये जो पाइप इंफ्रास्ट्रक्चर है पूरे इंडिया में वो यूनिफॉर्मली सेटअप हो rather than in some pockets. तो कुछ कुछ सॉल्यूशन जो है आप यहाँ पे सजेस्ट कर सकते हो रिगार्डिंग this. चलिए थोड़े आगे बढ़ें। <coughs> तो बात ऐसी है कि जो सरिस्का टाइगर रिजर्व है आ, राजस्थान के अंदर, उस टाइगर रिजर्व के एक किलोमीटर के अंदर अंदर काफ़ी ज़्यादा माइनिंग एक्टिविटीज़ हो रही थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने उस एक किलोमीटर की पेरिफेरी में जो क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट हैं उनके एक किलोमीटर की टेरिटरी में माइनिंग को बंद कर दिया है। ठीक है, अब सीधी सी बात है, माइनिंग की वजह से तो नुकसान होता ही है, उसको रोकने के लिए सब किया गया है। उस कॉन्टेक्स्ट में आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए सरिस्का टाइगर रिजर्व के बारे में। फैक्चुअल सी इन्फॉर्मेशन है, आप सेल्फ स्टडी करोगे तभी इसको समझ जाओगे। लेकिन यहाँ पे जो एक नया कॉन्सेप्ट है वो है क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट। ये थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में बात कर सकते हैं। देखिए जो सरिस्का टाइगर रिजर्व है अरावली हिल्स की वैलीज में बना हुआ है। पहले जो अलवर के महाराज हुआ करते थे वो सरिस्का, भैया राजा महाराजाओं के तो जंगल हुआ ही करते थे, तो उनके जब फ्रेंड्स आया करते थे तो आराम से शिकार करने वगैरह जाया करते थे। तो सरिस्का वाले इस पूरे एरिया में जो जंगल पाया जाता है, यहाँ पे शिकार के लिए अलवर के महाराज इसको यूज करते थे। फिर बाद में 1955 और फिर बाद में 1979 में फाइनली इसको एक नेशनल पार्क वो डिक्लेयर कर दिया गया।
एक समय ऐसा था जब यहाँ पे टाइगर्स पाए जाते थे, बाद में यहाँ पे टाइगर खत्म हो गए, शिकार ज़्यादा हो गया, लेकिन फिर यहाँ से जो है मध्य प्रदेश वगैरह से कुछ टाइगर यहाँ पे मंगाए गए थे, तो री इंट्रोडक्शन किया गया टाइगर का, और आज यहाँ पे ठीक ठाक टाइगर की पॉपुलेशन पाई जाती है। और राजस्थान आपको इसलिए पहले से पता ही है कि एक ड्राई एरिया है, तो यहाँ पे आपको जो है tropical thorn forest, dry deciduous forest आपको देखने को मिलेंगे। एक ट्री है यहाँ पे बहुत फेमस जिसे जो है धोक ट्री कहते हैं, अ, इसे बटन ट्री भी कहते हैं। बहुत ज़्यादा ग्रो करता है यहाँ पे, इवन वहाँ के जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनके अंदर भी बहुत पॉपुलर है, कल्चरल रेलेवेंस भी इसका है। ये धोक ट्री जो होता है इसकी जो रूट्स हैं बहुत ज़्यादा डीप नहीं होते, बड़ी खास बात है इसकी, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम that यहाँ पे टाइगर के अलावा आपको चीतल, लेपर्ड, सांभर, नील गाय वगैरह सब देखने को मिलता है, क्योंकि यही टाइगर का खाना होता है, फूड होता है, तो वो सब यहाँ पे किया जाता है। एक फोर्ट भी है यहाँ पे जिसे जो है कंकरवाड़ी फोर्ट कहते हैं। एक ज़माने में जब दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच में अपने थ्रोन को ले लड़-, लड़ाई चल रही थी, तो दारा शिकोह की जब हार हो गई थी, he was defeated by the Aurangzeb, तो औरंगजेब ने इसी फोर्ट के अंदर दारा शिकोह को, अ, मतलब कैद करके रखा था। और यहाँ पे एक लेक भी है जिसे जो है, अ, सिली सेरे लेक कहते हैं। क्रोकोडाइल्स वगैरह काफी ज्यादा यहाँ पे पाए जाते हैं। अब ये जो क्रिटिकल टाइगर हैबिटाट क्या होता है, देखिए टाइगर रिजर्व के अंदर दो जोन होते हैं, जैसे हमारे बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर तीन जोन होते हैं, एक कोर होता है, एक बफर होता है, एक ट्रांजिशन होता है। लेकिन टाइगर रिजर्व के अंदर सिर्फ दो जोन होते हैं, एक होता है कोर जोन बीच वाला, और एक होता है बफर जोन। तो ये हमारा कोर जोन, एक बफर जोन। जो बीच वाला कोर जोन होता है जो कि सबसे ज्यादा प्रोटेक्टेड होता है, इसको बोलते हैं क्रिटिकल टाइगर हैबिटाट, जो कि नेशनल पार्क के अंदर भी हो सकता है, सेंचुरी के अंदर भी हो सकता है, और टाइगर रिजर्व के अंदर तो होता ही है। ये थोड़ा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब इसके साथ साथ मिलती जुलती एक और टर्म है जिसे कहते हैं critical wild life habitat. Tiger तो आप समझ गए, जो कि टाइगर रिजर्व के अंदर, नेशनल पार्क के अंदर, जहां पर जहां पे बेसिकली टाइगर पाए जाते हैं, टाइगर रिजर्व के अंदर होता है। एक होता है critical wild life habitat. Critical wild life habitat सिर्फ टाइगर के लिए नहीं होता है, बल्कि सभी वाइल्ड एनिमल्स के लिए होता है, सभी वाइल्ड एलिफेंट के लिए अंदर होता है। अब यहाँ पे दो एक्ट हैं, one is wild life protection act 1972 और दूसरा जो हमारे पास है वो है फॉरेस्ट राइट्स एक्ट 2006। अब दोनों के अंदर अलग-अलग चीजें मेंशन की गई हैं। जैसे जो क्रिटिकल वाइल्ड लाइफ हैबिटाट है ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर कवर नहीं होता, ये फॉरेस्ट राइट्स के अंदर कवर होता है।
क्योंकि ये सभी वाइल्ड लाइफ के लिए होता है, तो इसीलिए इसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर ऐड नहीं किया गया है। जबकि जो क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट है ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर में तो मेंशन किया गया है, लेकिन फॉरेस्ट राइट्स के अंदर मेंशन नहीं किया गया है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ टाइगर की बात होती है और tiger wild life protection act के शेड्यूल वन में आता है, मतलब इसको हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन दिया गया है, इसीलिए इसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर में ऐड किया गया है। ध्यान रखना है, बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है प्रीलिम्स के लिए। Core critical tiger habitat is mentioned only in wild life protection act, but critical wild life habitat is mentioned only in forest rights act 2006। ये हमने ध्यान रखना है, प्रीलिम्स का पॉइंट है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अपने पास आर्टिकल था है questions arise over future of the parliamentary security unit. Basically अभी आपको याद होगा पिछले कुछ समय टाइम पहले पार्लियामेंट के अंदर एक सिक्योरिटी ब्रीच हुआ था, जिसमें कुछ लोगों ने अपने जूतों के अंदर कुछ कलर्स डाल के ले गए थे। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए अभी गवर्नमेंट ने क्या किया है, पार्लियामेंट की पूरी सिक्योरिटी को ओवरहोल किया है बेसिकली। तो अभी तक क्या हो रहा था, अभी तक जो अपने पास है पार्लियामेंट्री सिक्योरिटी सर्विस पीएसएस होता है, पहले इसको वॉच एंड वार्ड स्टाफ कहा जाता था 2008 तक, उसके बाद इसका नाम चेंज कर दिया गया। बेसिकली जब भगत सिंह और राजगुरु जब इन्होंने पार्लियामेंट के अंदर बॉम्ब फेंका था, उसके बाद ये ग्रुप बनाया गया था। तो आज तक ये ग्रुप जो है वहाँ पे इन्वॉल्व था 1929 के बाद से, बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह ने जब पार्लियामेंट के अंदर बॉम्ब फेंका था। इसके साथ साथ जो दिल्ली पुलिस होती है वो भी यहाँ की जो पार्लियामेंट के आसपास की सिक्योरिटी होती है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। लेकिन अब क्योंकि रिसेंटली सिक्योरिटी ब्रीच हुआ है, उसकी वजह से गवर्नमेंट ने अभी क्या करने का मन बनाया है, अभी फुल फ्लेज इसके लिए ऑर्डर नहीं आया है होम मिनिस्ट्री से। तो अपना जो सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स है, सीआईएसएफ है, अब शायद फ्यूचर में ये लोग पार्लियामेंट की सुरक्षा करेंगे। देखिए वैसे भी सीआईएसएफ का आप नाम ही समझ गए होंगे, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्सेस, मतलब हमारे जैसे मेट्रोज हैं, हेरिटेज मॉन्यूमेंट्स हैं, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स हैं, न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस हैं, राइट, सी, सी, एयरपोर्ट्स हैं, पावर प्लांट्स हैं, इन सब की सिक्योरिटी सीआईएसएफ ही करता है। लेकिन अभी तक पार्लियामेंट के अंदर सीआईएसएफ इंक्लूड नहीं हुआ था, अब पहली बार होगा। तो हमारी जो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज हैं उनमें से एक है अपनी सीआईएसएफ, ठीक है, वो अभी इसको हैंडल करेगी। सीआईएसएफ सिर्फ सिक्योरिटी का काम नहीं करती है बल्कि डिजास्टर मैनेजमेंट का काम भी करती है। और सीआईएसएफ का एक फायर विंग भी होता है, बाई चांस इंडस्ट्री जो कॉम्प्लेक्स है उसके अंदर आग लग गई तो उसके लिए भी ये लोग काम करते हैं। सीआईएसएफ को हेड करते हैं एक आईपीएस ऑफिसर जो कि जनरल, डायरेक्टर जनरल की रैंक पे होते हैं। और सीआईएसएफ के अंदर नाइन डिवीजन होती हैं, airport, north, north east, east, west, south, training, south east और सेंट्रल, ठीक है। और इसके पास जो फायर विंग है वो अलग से है।
तो थोड़ा सा सी I S F के बारे में पता होना चाहिए। हालांकि इसको, इस मूव को गवर्नमेंट के जो है वो थोड़ा क्रिटिसाइज किया गया है, क्योंकि जो पार्लियामेंट सिक्योरिटी फोर्सेज है, सर्विसेज है, मतलब पीएसएस जो है, अ, क्योंकि ये इतने सालों से सुरक्षा कर रही थी पार्लियामेंट की, तो उनको रूल्स और प्रोसीजर्स के बारे में काफ़ी ज़्यादा जानकारी होती है और वो काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली भी होते हैं एक सेंस में। अगर आप कभी एयरपोर्ट गए हों या मेट्रो वगैरह गए हों तो जो सी I S F का स्टाफ है वो किसी के साथ एंगेज नहीं करता है, लेकिन पीएसएस का स्टाफ हर पार्लियामेंटेरियन को बाई फेस जानता है, तो इसलिए हर्डल्स कम होती हैं। और पिछले दिनों ये देखा गया कि पार्लियामेंट के अंदर जो एमपीज वगैरह गए हुए हैं उनकी बार बार आइडेंटिटी कार्ड चेक होते हैं। तो कुछ लोगों को कहना है कि भैया तो बड़ी ख़राब चीज़ है, सी I S F को प्रॉपर ट्रेनिंग दीजिए आप। हालांकि सरकार का कहना है कि अगर हम लोग सी I S F लेके आते हैं तो उसकी जो ट्रेनिंग की जिम्मेदारी है वो पी एस एस की ही होगी, क्योंकि एयरपोर्ट में सुरक्षा करना is a different thing, parliament में is a different thing, metros में is a different thing, हर चीज़ का करेक्टर अलग अलग होता है। तो वो ट्रेनिंग प्रोसेस के अंदर डेफिनेटली जो पीएसएस है वो इंक्लूड यहाँ पे होंगे। ये थोड़ा सा आपको बताने की मैं कोशिश कर रहा था। नेक्स्ट आर्टिकल की जो बात करते हैं तो इंडिया चाइना कंजम्पशन पैटर्न ये थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए वैसे इंडिया चाइना की इकोनॉमी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है और उनकी इकोनॉमी हमसे बहुत ज़्यादा है, तो हमारी economy is approaching around five trillion dollar, उनकी economy is around eighteen trillion dollar. तो ऑब्वियसली वहाँ से आप कह सकते हो तीन गुना से भी ज़्यादा है, तो three point five times more economy of GDP of China as compare to India. लेकिन कुछ इन्होंने कंपैरिजन यहाँ पे किए हैं। आ, ले हाँ, परसेंटेज के टर्म में आप अलग बात कर सकते हो, पीपीपी के टर्म में अलग कर सकते हो, एब्सोल्यूट टर्म में अलग कर सकते हो। तो जब आप एब्सोल्यूट टर्म की बात करोगे तो चाइना की इकोनॉमी ऑब्वियसली इंडिया से हमेशा ज़्यादा आएगी हर लेवल पे। तो जैसे अगर आप यहाँ पे बात करें, कंज्यूमर बेस की बात करें, कंज्यूमर बेस में अगर आप कंपैरिजन करते हो इंडिया और चाइना को, तो चाइना is actually, अगर आप यहाँ पे कंज्यूमर बेस की बात करें, कंज्यूमर बेस का मतलब ये होता है कि वो एक ऐसा इंसान जो एक दिन में बारह डॉलर से ज़्यादा खर्च करता है, उसे हम लोग एक कंज्यूमर मान के चलते हैं फॉर द इकोनॉमी कैलकुलेशन। हालांकि जो आदमी दस रुपये खर्चा करता है इकोनॉमी का तो वो भी पार्ट होता है, but for the sake of the calculation बारह डॉलर यहाँ पे रखा गया है। तो अगर आप देखें जो चाइना के अंदर this is eight ninety nine million, India के अंदर this is only four seventy three million. मतलब इंडिया में ऐसे इंसान फोर सेवेंटी थ्री मिलियन है जो कि एक दिन में बारह डॉलर से ज़्यादा खर्चा करते हैं, वहीं चाइना में लगभग नाइन हंड्रेड है। लेकिन जो पुअर हैं, गरीब हैं, वल्नरेबल हैं, जो कि एक दिन में बारह डॉलर से कम खर्चा करते हैं, इंडिया के अंदर they are nine fifty और चाइना के अंदर they are only five twenty four. तो इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें, अमेर इन चाइना में जो है ऑफ कोर्स वहाँ की पर कैपिटा इनकम ज़्यादा है, तो लोग वहाँ पे ज़्यादा ही खर्चा करेंगे, ऑब्वियसली बात है। लेकिन एक और कॉन्सेप्ट यहाँ पे जो है फाइनल कंजम्पशन। फाइनल कंजम्पशन में आप जो है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को भी इंक्लूड करते हो। तो अगर आप जीडीपी से कंपेयर करो, जीडीपी के हिसाब से देखा जाए तो हमारी गवर्नमेंट का जो कंजम्पशन है that is around 68% और जो चाइना का कंजम्पशन है that is only 53%। तो यहाँ पे जो है हम लोग चाइना से थोड़ा आगे निकल गए हैं in order to for the government expenditure. लेकिन ये क्या ही अच्छी बात है? कुछ लोग कहते हैं नहीं, कुछ लोग कहते हैं हाँ, कुछ लोग कहते हैं भैया प्राइवेट कंजम्पशन जो है ये एक बेटर इंडिकेटर होता है इकोनॉमी को लेके रादर देन गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। क्योंकि देखिए गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर तो बहुत जगह पे हो सकता है ना, आप सब्सिडी देते हो तो वो भी गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर है, बहुत सारी सब्सिडी हम लोग देते हैं, गवर्नमेंट खुद इतने सारा प्रोजेक्ट चलाती है वो भी गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर हो गया। लेकिन प्राइवेट एक्सपेंडिचर का मतलब ये है कि पीपल हैव जॉब्स, और अगर सरकार ज़्यादा खर्चा कर रही है तो इसका मतलब यह है लोगों के पास पैसा नहीं है खर्चा करने के लिए, सरकार को उनकी तरफ से खर्चा करना पड़ रहा है। तो एक तो आपको कॉन्सेप्ट थोड़ा सा ये समझ में आना चाहिए। दूसरी बात यह है, अगर हम लोग कैटेगरी के हिसाब से बात करें, देखिए डेवलप्ड कंट्री और डेवलपिंग कंट्री, ठीक है, डेवलपिंग कंट्री दोनों के बीच में जो कंजम्पशन का पैटर्न है वो थोड़ा अलग होता है। जैसे जो पुअर कंट्री होती है वहां पे लोग फूड वगैरह के ऊपर ज्यादा खर्चा करते हैं। जैसे अगर आप इंडिया की बात करें तो यहाँ पे ज्यादा जो स्पेंडिंग होती है हमारी जनता करती है वो फूड, क्लोथिंग, फुटवेयर, ट्रांसपोर्ट पे ज्यादा खर्चा करती है। As compare to that education, culture, recreation, health care पे कम खर्चा करती है। ये एक टिपिकल करेक्टर होता है अंडर डेवलप्ड और डेवलपिंग मार्केट का। लेकिन अगर आप चाइना की बात करें तो चाइना में बेसिकली हालांकि लोग फूड और बेवरेज पे ज्यादा खर्चा करते हैं, बट चाइना में लोग ज्यादा एजुकेशन, रिक्रिएशन, हेल्थ पे ज्यादा खर्चा करते हैं एज कंपेयर टू इंडिया। तो इसका मतलब ये है कि they are more economically and socially developed than India. जैसे अगर आप US, Japan, European Union, Germany, UK जो कि डेवलप्ड कंट्री है इनकी बात करें तो यहाँ पे फूड लोग उतना उतना खर्चा नहीं करते हैं, एजुकेशन, हेल्थ वहां पे ज्यादा खर्चा हो रहा है। उसके अलावा India as compare to China हम लोग ट्रांसपोर्ट के ऊपर बहुत खर्चा करते हैं, ठीक है, चाइना के ऊपर लोग जो उतना खर्चा नहीं कर रहे हैं। तो कुछ कुछ ये इन्होंने कॉन्सेप्ट यहाँ पे लेके आए। हालांकि अभी फ्यूचर में थोड़ा ऑप्टिमिज्म नजर आ रहा है। अगर आप पिछले आठ दस सालों की बात करें तो हमारे यहाँ पे अगर आप कोविड वाला टाइम थोड़ा निकाल दीजिए जो कि it was very bad for India, India की जीडीपी ग्रोथ माइनस में चली गई थी, अ, उसको थोड़ा सा अगर आप निकाल दें तो डेफिनेटली हमारी परचेजिंग पावर तो बढ़ ही रही है, specially in terms of PPP. लेकिन जो जॉबलेस ग्रोथ है वो इंडिया में एक बहुत बड़ा इशू यहाँ पे नजर आता है। उसके अलावा एक और पॉइंट जो यहाँ पे मेंशन किया गया है वो है डेमोग्राफिक डिविडेंड के बारे में, क्योंकि इंडिया का जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है वो 2060 में आएगा। 2060 इन द सेंस कि आप मान के चलिए 2060 तक इंडिया की पॉपुलेशन राइज करेगी, उसके बाद जो है हम लोग पीक पे पहुंच जाएंगे और फिर डिक्लाइन करेगा। जबकि चाइना की पॉपुलेशन ऑलरेडी डिक्लाइनिंग पोजीशन में आ चुकी है, तो ऑब्वियसली बात है चाइना में people are getting little bit older as compare to India. तो लोग जब थोड़े से बुजुर्ग होते हैं, बूढ़े होते हैं, तो कुछ खास कैटेगरीज में कंजम्पशन कम हो जाती है, जैसे फूड बेवरेज वगैरह वो थोड़ी कम हो जाती है, जबकि हेल्थ के ऊपर जो है वो एक्सपेंडिचर बढ़ जाता है। उस केस में अगर बात करें पॉपुलेशन के पर्सपेक्टिव से तो इंडिया का फ्यूचर कंपेरेटिवली थोड़ा ब्राइटर नजर आता है। अगर हम लोग एजुकेशन और हेल्थ में खर्चा करेंगे तो डेमोग्राफिक डिविडेंड ले सकते हैं। चलिए आज का जो एडिटोरियल है वो कहता है radical democracy why is it still relevant today. देखिए ये ना बात नाइनटीन थर्टीज की हो रही है। तो नाइनटीन थर्टीज में हमारे पास एक बहुत विजनरी लीडर थे जिनका नाम था एम एन रॉय, और एम एन रॉय जी ने कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की स्थापना की थी और मतलब उसके वो फाउंडर थे। उन्होंने उस समय जो बातें कही वो आज भी रेलिवेंट नजर आती हैं, और उन्होंने एक रेडिकल डेमोक्रेसी की बात किया। यहाँ पे रेडिकल ना बहुत नेगेटिव टर्म में मत सोचो आप लोग। फिर रेडिकल का मतलब है भैया सड़कों पे आना, लड़ाइयाँ करना, गोलियां बरसाना। नहीं नहीं, that is not the meaning of radical. बताऊंगा आपको क्या होता है, लेकिन थोड़ा सा इसकी जरूरत क्यों पड़ी, किसी भी नए सिस्टम को इंट्रोड्यूस क्यों किया जाता है, या फिर किसी लोग लोग नए सिस्टम क्यों फॉलो करते हैं, उसके पीछे क्या रीजन होता है? क्योंकि पुराना सिस्टम को रिजल्ट नहीं दे रहा है, सीधी सी बात है, तो लोग नए सिस्टम को फॉलो कर लेते हैं। हमारे यहाँ पे नए नए बाबा लोग आते रहते हैं, है ना, ज्ञान देते रहते हैं, क्योंकि पुराने वाले ने शायद अच्छा काम नहीं किया होगा तो लोग नए को फॉलो करने लगते हैं। समा, ये समाज में हमेशा से ही चलता है। तो बात यह है कि जब नाइनटीन सेंचुरी की बात करते हैं हम लोग, तो लिबरल डेमोक्रेसी पूरी दुनिया में बहुत फेमस हुआ। लिबरल डेमोक्रेसी इनका मतलब यह है कि सब कुछ फ्री छोड़ दो, गवर्नमेंट का कंट्रोल मिनिमम रखो, मिनिमम रोक छोड़ो मतलब जीरो कर दो, लोगों को जो खरीदना होगा खरीदेंगे, जो बेचना होगा बेचेंगे, जिसके साथ ट्रेड करना होगा ट्रेड करेंगे, लोगों को फ्री कर दो। तो इंडिविजुअल फ्रीडम एक्सट्रीम लेवल पे बात किया गया, तो उसे आप एक एक्सट्रीम लेवल ऑफ कैपिटलिज्म भी कह सकते हो। लेकिन कैपिटलिज्म की प्रॉब्लम यह है कि कैपिटलिज्म के जो बाद में रिजल्ट नजर आते हैं वो ये आता है कि कैपिटलिज्म से एक्सप्लोइटेशन होने लगा, तो ये वाला सिस्टम तो फ्लॉप हो गया। Open liberal democracy, open capitalism flop हो गया। तो फिर लोगों ने कहा अब क्या करें भाई, तो उसका कुछ ऑल्टरनेटिव लेके आएंगे। ऑल्टरनेटिव फिर नजर आया कम्युनिज्म, चलो ठीक है कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को फॉलो कर लेते हैं। लेकिन ये भी खतरनाक हुआ, जितनी कम्युनिस्ट कंट्री हुई हर जगह डिक्टेटर पैदा हो गए, फासिज्म वहां पे डिक्टेटर्स पैदा हो गए। तो ऑल्टरनेट जो था वो और भी खतरनाक था। रशिया की बात करें millions of people are died, Ukraine की बात करें millions of people are died, China की बात करें billions of people died, North Korea, आप किसी भी कंट्री का एग्जांपल उठा लीजिए जहां पे इस कैपिटलिज्म का ऑल्टरनेटिव इंट्रोड्यूस करने की कोशिश की गई है, वहां पे बहुत स्ट्रोंग फासिस्ट और कम्युनिस्ट लीडर्स डिक्टेटर्स नजर आए हैं। अब ये भी फ्लॉप हो गया, अब करें तो क्या करें। फिर वर्ल्ड वॉर टू आया और वर्ल्ड वॉर टू के बाद ये रियलाइज किया गया कि दोनों ही सिस्टम की अपनी अपनी कमियां हैं, तो कुछ ना कुछ बीच वाला सोल्यूशन निकाला जाए जिसके अंदर थोड़ी प्रॉपर्टीज जो है कम्युनिज्म की हो, थोड़ी प्रॉपर्टी जो है वो लिबरल डेमोक्रेसी यानी कि कैपिटलिज्म की हो, जिसे बाद में हम लोगों ने सोशलिज्म का नाम दिया। दोनों चीजें हम लोग यहाँ पे लेके आए। बट उन्हीं उसी टाइम पे इंडिया में जो एम एन रॉय जी हैं वो एक नए आइडिया पे काम कर रहे थे, विच वाज रेडिकल डेमोक्रेसी। ठीक है, अगर आप कार्ल मार्क्स को पढ़ते हो या फिर आप माओ को पढ़ते हो, ठीक है, इन स्टालिन वगैरह, अगर आप इन लोगों को पढ़ोगे तो इनकी जो थॉट प्रोसेस है, जो आइडियोलॉजी है, उसके अंदर कहीं ना कहीं एक वर्ड आपको नजर आएगा, रेवोल्यूशन। और ये रेवोल्यूशन कोई नॉर्मल रेवोल्यूशन नहीं है, ज्यादातर ये वायलेंट जो है रेवोल्यूशन आपको नजर आता है। ठीक है, जैसे इंडिया में जो नक्सलिज्म इसी आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं, राइट, कि जो पावर है it starts from the barrel of the gun, तो हम लोग स्टेट को उखाड़ के फेंक देंगे, वायलेंस करेंगे एंड ऑल that. लेकिन एम एन रॉय जी ने ये कहा कि देखो भाई, इस तरह के रेवोल्यूशन करने की कोई जरूरत नहीं है, इट्स अ न्यू आइडिया, हम लोग डेमोक्रेसी में बिलीव करते हैं, लेकिन डिफरेंट काइंड ऑफ डेमोक्रेसी। तो इन्होंने एम एन रॉय जी का यह कहना था कि साइंटिफिक ह्यूमनिज्म के ऊपर फोकस किया। साइंटिफिक ह्यूमनिज्म का मतलब ये होता है कि जो ह्यूमन बींग्स होते हैं वो रैशनल होते हैं, ह्यूमन बींग्स हर डिसीजन सोच समझ के लेते हैं, रैशनल होते हैं, गुड और बैड को सोच के लेते हैं। हालांकि दैट इज नॉट ट्रू, ऐसा लगता है हमें ह्यूमन बीइंग बहुत रैशनल होते हैं, लेकिन actually we are more emotional, less rational. और आजकल की जो जितनी स्टडीज की जाती है सबके अंदर एक ये प्रूफ किया गया है कि ह्यूमन बींग्स ज्यादातर डिसीजन अपनी लाइफ में इमोशनल लेते हैं रादर देन रैशनल। कितना ही पढ़ा लिखा इंसान हो, साइंस साइंटिस्ट साइंटिस्ट भी क्यों ना हो। और इसीलिए बिहेवियरल इकोनॉमिक्स और बिहेवियरल पॉलिटिक्स ज्यादा नजर आती है। तो अगर आप देखेंगे बहुत बार लोग क्या करते हैं, ऐसे लीडर को चुन लेते हैं जो कि रैशनली अगर सोचा जाए तो वो बहुत खराब लीडर है, लेकिन अगर इमोशन में बह के लोग वोट देते हैं। तो अगर ह्यूमन बीइंग इतने ही रैशनल होते तो ऐसे लीडर्स को कभी हम लोग सिलेक्ट नहीं करते। सोचने की बात है। अब इनका ये कहना है कि एम एन रॉय जी का कि जो रैशनैलिटी है जो ह्यूमन बीइंग के अंदर से आती है, अच्छा बुरा सोचने की जो कैपेसिटी होती है, उसी से मोरालिटी पैदा होती है, जो कि काफी हद तक सही भी है, नो डाउट।
अब कुछ लोगों का कहना है कि भाई मोरालिटी रिलीजन से आती है, लेकिन ऐसा तो नहीं है। जो लोग रिलीजन को बिलीव नहीं करते हैं क्या वो इमोरल होते हैं? ऐसा तो बिल्कुल है नहीं कि भाई रिलीजन से ही आएगा, है ना। इवन जि, जितनी कंट्री अगर आप देखें आज के टाइम में दुनिया में जो लेस रिलीजियस हैं, mainly European countries, Australia, UK वगैरह, यहाँ पे politicians and in general people are more honest, tax वगैरह कम चोरी करते हैं, उस तरह की चीजें। तो उनका कहना है एम एन रॉय जी का कि रैशनैलिटी से ही मोरालिटी आएगा। अगर मान लो मैं भगवान में बिलीव नहीं भी करता हूँ, लेकिन मुझे ये लगता है यार एक बच्चे को नहीं मारना चाहिए, एक औरत के साथ अत्याचार नहीं करना चाहिए, तो वो मोरालिटी मेरे अंदर से आई है। मैं धर्म में बिलीव करूँ या ना करूँ, that's a different case. तो ऐसा इन्होंने कहा। और फिर उन्होंने कहा कि भैया रेवोल्यूशन जो है वो उस तरह से नहीं आएगी जिस तरह से लोग यूजुअली बिलीव करते हैं। सोसाइटी के अंदर से ही जो इंडिविजुअल्स होते हैं, ठीक है, उनके अंदर से ही चेंज आएगा। ऐसा नहीं कि हथियार उठा के सारा सिस्टम चेंज कर दो उससे रेवोल्यूशन आएगा, उससे कुछ होने वाला नहीं है। तो फिर उन्होंने जो है यहाँ पर डेमोक्रेसी की बात किया। तो उन्होंने कहा कि जो यूजली हम लोग डेमोक्रेसी के बारे में बात करते हैं, जैसे आजकल इंडिया में इलेक्शन चल रहे हैं, इनका कहना है कि अगर एक डेमोक्रेसी में अगर एक वोटर के पास डिग्निटी नहीं है तो वो डेमोक्रेसी का कोई मतलब नहीं है। It is nothing but a flop show. अगर एक आम आदमी, एक आम वोटर किसी देश में अगर वो भूखे पेट सो रहा है, उसके बच्चों के पास एजुकेशन नहीं है, समाज में उसकी कोई हायरार्की इज्जत नहीं है, उसके साथ अनटचेबिलिटी फॉलो की जाती है, उसके बच्चों को एजुकेशन नहीं मिलती है, सर पे छत नहीं है, तो उस वोटर अगर इस तरह से अनडिग्निफाइड लाइफ जी रहा है तो ये डेमोक्रेसी सिर्फ नाम की है, काम की नहीं है। और ऐसी डेमोक्रेसी में अच्छे नेता नहीं आएंगे, खराब नेता लोग आएंगे, जिसे डेमागोग कहा गया है। ये डेमागोग क्या करते हैं, आपको ना बड़े बड़े प्रोमिस करते हैं, एक यूटोपिया क्रिएट कर देते हैं। जैसे यूटोपिया के नाम पे आप यहाँ पे कह सकते हैं, जैसे राम राज्य है, ठीक है, कि राम राज्य में जो कुछ होता था वो हो जाएगा, समथिंग लाइक that. या फिर जैसे कामराज राज्य की बात की जाती है, इस तरह की चीजें। तो ये जो नेता होते हैं जहां पे वोटर अनडिग्निफाइड होता है, तो इस तरह के यूटोपियन प्रोमिस आपको, ये बात एम एन रॉय जी नाइनटीन थर्टीज में कह रहे हैं, आज की बात नहीं है ये, ये सौ साल पुरानी बातें हो रही हैं लगभग। जब ये नेता लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं, ठीक है, ये हो जाएगा, वो कर देंगे, सब कुछ एकदम बिल्कुल स्वर्ग बना देंगे, तो जो वोटर है क्योंकि वो उतना ज्यादा अवेयर नहीं है, इनको वोट देता है। वही सेम नेता बाद में अपने प्रोमिस को डिलीवर नहीं कर पाते, और क्योंकि अपने प्रोमिस को डिलीवर नहीं कर पाते हैं तो जनता उनसे सवाल पूछती है। अब जनता तो पूछेगी ना, भाई हमें आपको वोट दिया आपने तो हमें बड़े बड़े प्रोमिस किए थे, गरीबी जो एक झटके में दूर कर देंगे, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ा देंगे टकाटक, लेकिन आपने तो नहीं। तो लोग सवाल करते हैं। इन सवालों को दबाने के लिए स्ट्रोंग मैन टेक्निक्स अपनाई जाती हैं।
फ्रीडम ऑफ स्पीच को कर्टेल कर दिया जाता है, जुडिशरी की पावर को कर्टेल कर लिया जाता है। आप यहाँ पे जैसे 1975 की इमरजेंसी का एग्जांपल दे सकते हो। यस, जब लोगों ने सवाल पूछे सरकार से, आपने तो कहा था गरीबी हटाएंगे, कहाँ है गरीबी, गरीबी हटाई कहाँ है आपने, तो करप्शन भयंकर आप कर रहे हो। तो सवाल जब पूछा जाता है तो स्ट्रॉन्गमैन टेक्निक्स अपनाई जाती है, राइट। तो ये नाइनटीन थर्टीज में कह रहे हैं एम एन रॉय जी कि ऐसा होता है। तो एक वोटर को कॉन्शियस होना, वोटर को इंटेलिजेंट होना जरूरी है। तो इन्होंने कहा इसका क्या ऑल्टरनेटिव है? इन्होंने कहा ऑल्टरनेटिव अच्छा भी है और ऑल्टरनेटिव बुरा भी है। एक हद तक अगर देखा जाए इंडिविजुअल फ्रीडम बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर इंडिविजुअल अनअवेयर है, अनएजुकेटेड है, तो फिर कम्युनिटी को सामने रखना चाहिए as a group, as a community, rather than as an individual, क्योंकि इंडिविजुअल इंटेलिजेंट है ही नहीं। तो एम एन रॉय जी ये कह रहे हैं कि क्या करना चाहिए। उनका कहना है कि पब्लिक ओपिनियन इंटेलिजेंट होना चाहिए। लोकल लेवल पे लोग खुद अपने मोहल्ले में, अपने शहर में रीजनल मीटिंग्स करें, लाइब्रेरीज ओपन करें, वहां पे ओपन डिबेट हो, अपने इश्यूज आइडेंटिफाई करें। तो चेन्नई में बैठे किसी, तमिलनाडु में किसी गांव में बैठे हुए आदमी का अगर कोई मैटर है, वो दिल्ली में बैठे किसी आदमी के ऊपर भरोसा नहीं कर सकता, क्योंकि वो जानता ही नहीं उसकी प्रॉब्लम्स, ना उसकी लैंग्वेज जानता, ना उसका कल्चर जानता, तो उसकी भावनाओं को नहीं समझ रहा है वो। तो इनका कहना है कि लोग इस तरह की मीटिंग करें, खुद आपस में अपने मैटर्स को आइडेंटिफाई करें और अपने में से ही किसी लीडर को इलेक्ट करें। ये जो इंडिपेंडेंट लीडर है, क्योंकि वो जनता के अंदर से खुद आ रहे हैं, तो they would be more honest, corruption वगैरह नहीं करेंगे। हालांकि इन चीज़ों पे आप बहुत ज़्यादा डाउट क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा प्रैक्टिकली होता नहीं है, और जहां प्रैक्टिकल होता है ऐसे लोग जो सामने आते हैं वो खुद करप्शन करना शुरू कर देते हैं। तो ये, ये खुद मतलब एम एन रॉय जी खुद एक यूटोपियन ड्रीम के अगेंस्ट में बात कर रहे हैं, लेकिन खुद एक यूटोपियन ड्रीम जैसा ही कुछ इमेजिन कर रहे हैं कि गांव में किसी लोग जो है लाइब्रेरी में बैठेंगे, पढ़ेंगे, लिखेंगे, वापस में अपने इश्यूज पे बातें करेंगे। ऐसा होता है क्या? और कंट्री लाइक इंडिया, जहाँ पे उस समय की वो बात कर रहे हैं जब 98% लोग इंडिया में इलिटरेट हैं, गरीबी हमारे यहाँ पे इतनी ज़्यादा है, लाइक दो रोटी के लिए लोग लड़ रहे हैं, तो इस तरह की चीज़ें खुद एक अपने आप में ड्रीम सा नजर आता है। तो शायद ये बातें और नेक्स्ट हंड्रेड ईयर के बाद ठीक होंगी, लेकिन ना तो ये नाइनटीन थर्टीज में प्रैक्टिकल था, ना ही ये आज प्रैक्टिकल है, राइट। तो प्रोग्रेसिव डेमोक्रेटिक मूवमेंट हो, इंटेलिजेंट कॉन्शियस पार्टिसिपेशन इंडिविजुअल्स का जरूरी है। अब यहाँ पे एक और चीज सोचने वाली बात है, डेमोक्रेसी तो you know very well क्या होता है। तो डेमोक्रेसी में हर इंसान, चाहे वो गरीब हो, अमीर हो, पढ़ा लिखा हो, अनपढ़ हो, मेल फीमेल कोई कुछ भी हो, सबको इक्वल पावर दी जाती है ऑफ वोट। सबके वोट की पावर इक्वल होती है। एक चीज होती है मेरिटोक्रेसी। मेरिटोक्रेसी का मतलब ये होता है, इनका ये कहना है कि एक गरीब आदमी को थोड़ी पता है, वो एक्सपर्ट थोड़ी है, उसने कुछ पढ़ा नहीं लिखा नहीं, क्या उसके आसपास चल रहा है। तो सिर्फ जो मेरिट वाले लोग हैं, इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, पढ़े लिखे लोग, ठीक है, उनको लोगों को ही वोट देने का अधिकार होना चाहिए। लेकिन actually that is more dangerous than democracy. इन लोगों ऐसे कितने सारे एक्सपेरिमेंट किए गए हैं कि पढ़े लिखे लोग जब इस तरह के लोग वोट करते हैं तो वो लोग एक ही जगह वोट थोड़ी ना करते हैं, वो लोग भी तो अलग अलग तरह के वोट करेंगे। तो सभी लोगों की वोटिंग का जो रिजल्ट होता है, actually that is better than the voting result of only some few educated expert merit people. इतने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट कर लिए गए हैं। तो ये सोचना कि एक पढ़ा लिखा इंसान नहीं है और वो बेवकूफ है, ये सबसे बड़ी गलती है। एक अनपढ़ आदमी भी किसी गांव में सोशली एक पढ़े लिखे इंसान से हंड्रेड टाइम्स ज्यादा कॉन्शियस, इंटेलिजेंट, समझदार हो सकता है, और होते भी हैं बहुत सारे केसेस में। अगर ऐसा ही होता, पढ़े लिखे लोग इतने ही ज्यादा वो करते, तो फिर तो डेवलप्ड कंट्री के अंदर प्रॉब्लम ही नहीं होनी थी। हमारे यहाँ पे करप्शन भी नहीं होने थे। कितनी बार जो क्रिमिनल्स होते हैं वो खुद पढ़े लिखे होते हैं, करप्शन होते हैं, बिलियंस ऑफ डॉलर से करप्शन होते हैं, कौन कर रहा है? पढ़ा लिखा इंसान ही कर रहा है। तो पढ़े लिखा इंसान गलती नहीं करेगा और पढ़ा लिखा इंसान हमेशा अच्छे डिसीजन लेगा, ये मानना खुद अपने आप में बहुत खराब एक थिंकिंग है। एम एन रॉय जी ने यह कहा कि एक रेडिकल काइंड ऑफ डेमोक्रेसी की हमें रिक्वायरमेंट है, जहां पे हम लोग लोगों की नीड समझ सकें, क्योंकि कैपिटलिज्म सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट के ऊपर काम करता है, तो इसका एक अल्टरनेटिव सोल्यूशन हमारे पास होना चाहिए। तो M N Roy ji actually modernisation of agriculture की बात करते हैं और इन्होंने कहा कि मॉडर्नाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर एक सॉल्यूशन है, क्योंकि उस जमाने की बात कर रहे हैं जब इंडिया में मेजरली पॉपुलेशन रूरल एरियाज में रहती थी और रूरल एरियाज में एग्रीकल्चर एक बहुत डोमिनेंट रोल प्ले करता है। तो इन्होंने कहा दो तीन इशू ऐसे हैं, अगर हम लोग इसको सोल्व कर लेंगे अपने गांव में एग्रीकल्चर में, तो प्रॉब्लम समस्याएं दूर हो जाएंगी। जैसे कि इंडिया में लैक ऑफ इरिगेशन, वो तब भी था आज भी है, तो इस प्रॉब्लम को सोल्व करना जरूरी है। दूसरा, जो फर्टिलिटी हमारी सोइल के बहुत कम है इंडिया में, तो ये प्रॉब्लम तब भी थी, ये आज भी है। तो इनका कहना है कि इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन सरकार कर सकती है, फर्टिलाइजर वगैरह प्रोवाइड कराएं। आज भी हम लोग करवाते हैं फर्टिलाइजर सब्सिडी। और एक इनका कहना है रोड्स, रोड जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो दैट वाज वेरी पुअर, उस समय पे भी पुअर था, आज भी पुअर है। आज भी बहुत सारा जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है वो रास्ते में ही वेस्ट हो जाता है हमारा, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी ख़राब है। इंडिया बहुत बड़ा देश है, तो बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पे आज तक सड़कें पहुंची ही नहीं है। <coughs> तो ये इन्होंने कहा कि सोल्यूशन होना चाहिए। अपार्ट फ्रॉम that, अनएम्प्लॉयमेंट इंश्योरेंस होना चाहिए, ओल्ड एज पेंशन होनी चाहिए, एजुकेशन और हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर सरकार को खर्चा करना चाहिए, जो सरकार करती भी है। तो इंडिया की पॉलिटिक्स में बेसिकली अगर आप पिछले उठा के देखेंगे सौ साल, लगभग लगभग सौ साल या डेढ़ सौ साल के आसपास, तो इतने सारे थॉट प्रोसेस और इतने सारे आइडियाज रहे हैं हमारी पॉलिटिक्स में, चाहे वो एक्सट्रीम कैपिटलिज्म हो, चाहे वो सोशलिज्म हो, चाहे वो कम्युनिज्म हो, चाहे वो रिलीजियस चीज़ें हो, चाहे वो कुछ भी हो, हमारी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी में गवर्नमेंट जो स्कीम्स वगैरह बनाती है सभी का मिक्सचर मिलेगा आपको। क्योंकि इंडियन पॉलिटिकल जो लीडर्स थे उस समय पे वो हर जगह से आते थे। तो हमारी जो सरकार स्कीम चलाती है तो वहां पे आपको कम्युनिस्ट अप्रोच भी नजर आएगी, आपको वहां पे कैपिटलिस्ट अप्रोच भी नजर आएगी, सोशलिस्ट अप्रोच भी नजर आएगी, सब कुछ मिक्स में आपको यहाँ पे मिलेगा। तो ये हमारी पॉलिटिक्स का बेसिकली बड़ा यूनिक और डेमोक्रेसी जो इंडिया की बड़ा यूनिक सा एक सेटअप है जो कि वेस्टर्न कंट्री में आपको यूजुअली देखने को नहीं मिलता है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में आर्टिकल था। उसके अलावा कुछ एडिशनल आर्टिकल भी हैं, डेफिनेटली पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। इसमें से एक आधा आर्टिकल जैसे ये वाला मैं कल इंक्लूड डेफिनेटली करूंगा, या एक दो चीजें हम लोग और पढ़ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही करते हैं। Thank you very much, all the best, जय हिंद, जय जवान, जय किसान।